इसका निर्माण 1799 में महाराजा सवाई प्रताप सिंह ने करवाया था। हिंदू भगवान कृष्णा के मुकुट के रूप में ही लालचंद उस्ताद ने इसे डिजाइन किया था। इस 5 मंजिला इमारत के बाहर समान आकार के शहद के छत्ते भी लगे हुए हैं और महल में 953 छोटी खिड़कियां भी है जिन्हें झरोखा कहा जाता है और इन झरोखों को बारीक कलाकृतियों से सजाया भी गया है। उस समय महिलाएं चेहरे पर जाली ढककर ही बाहर निकला करती थी और दैनिक जीवन का अवलोकन करती थी। उस समय महिलाओं को चेहरे पर पर्दा ढकना अनिवार्य था। कहा जाता है कि इन जालियों की मदद से उन्हें चेहरे को ठंडी हवा भी लगती थी और तपती धूप में भी उनका चेहरा ठंडा रहता था। पूरे 50 साल बाद 2006 में महल की मरम्मत की गई। इस समय इस स्मारक का मूल्य तकरीबन 4568 मिलियन रुपये बताया गया था। वहां के कॉर्पोरेट सेक्टर ने इस स्मारक की सुरक्षा का जिम्मा उठाया, लेकिन बाद में भारत के यूनिट ट्रस्ट ने ये जिम्मा उठाया। हवा महल के प्रसिद्ध होने के बाद इसके कॉम्प्लेक्स को भी विकसित किया गया था। पर्यटकों को बहुत सी ऐतिहासिक चीजें हवा महल में देखने मिलती है। महल में एक और आकर्षित करने वाली बात दीवार के मुड़े हुए किनारे है। जयपुर में बने दूसरे स्मारकों की तरह ही यह महल भी लाल और गुलाबी रंग के पत्थरों से बना हुआ है। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक।